नमस्कार दोस्तों, आज सब्जेक्टिव प्रश्न का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। इसमें आंसर भी दिया हुआ है, आप लोग ध्यान से देखेंगे। पहला प्रश्न सीधे लेकर आते हैं आपके लिए, और जो आने वाला है कल के एग्जाम में, एजेंडा 21 का अर्थ बताइए। ये जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन का सेट है, इसको एक बार एग्जाम से जाने से पहले जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो एजेंडा 21 का अर्थ बताइए, पहला क्वेश्चन 2 नंबर में आना है जो संभावित है, आप इसको ज़रूर देख लीजिएगा। और इसका आंसर तो आपको पता ही है कि उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो सम्मेलन में पर्यावरण सुरक्षा हेतु इक्कीसवीं शताब्दी के लिए विस्तृत कार्यक्रम चलाया गया, इसे एजेंडा 21 कहते हैं, ठीक है। आसियान का पूरा नाम लिखना है, इसके सदस्यों की संख्या लिखना है। तो आसियान का फुल फॉर्म होता है दक्षिण पूर्व एशियाई सहयोग संगठन, association of South East Asian nation, तथा इसके 10 सदस्य देशों की संख्या 10 है और संस्थापक सदस्य देशों की संख्या 5 है, <coughs> ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संस्कृति पर वैलेंटाइन दिवस के प्रभाव का आकलन करें। तो आपको पता ही है कि भारतीय संस्कृति में वैलेंटाइन दिवस को स्वीकार नहीं किया गया है, लेकिन इसका प्रभाव जो है वर्तमान समय में पड़ रहा है। तो आप पहला प्रश्न को देख लीजिएगा, एजेंडा 21 का क्या अर्थ है। दूसरा है आसियान, बता ही दिया आपको। इसकी संख्या जो थी, संस्थापक सदस्यों की संख्या 5 थी, वर्तमान में इसकी संख्या 10 है। और इसका पूरा नाम है association of South East Indian Asian Nations. भारतीय संस्कृति पर वैलेंटाइन दिवस का प्रभाव का आकलन करना है। तो भारतीय संस्कृति में वैलेंटाइन दिवस को स्वीकार नहीं किया जाता है, ऐसा माना जाता है कि यह भारतीय संस्कृति के विपरीत है, ये आपको पता ही है। क्वेश्चन नंबर 4, मुस्लिम लीग के द्विराष्ट्र सिद्धांत से आप क्या समझते हैं? मुस्लिम लीग के द्विराष्ट्र सिद्धांत से आप क्या समझते हैं? तो इस सिद्धांत के अनुसार हिंदू व मुस्लिम दो संप्रदाय नहीं वरन दो राष्ट्र हैं, इसलिए मुस्लिमों का पृथक राज होना चाहिए। मुस्लिम लीग का मानना था कि हिंदू और मुस्लिम जो हैं वो कोई धर्म नहीं है, वो दोनों अलग-अलग राष्ट्र है, इसलिए मुस्लिमों को अलग राष्ट्र मिलना चाहिए, जो पाकिस्तान बाद में बना, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ, 5 नंबर पॉइंट जो आप देख लीजिए, हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव। तो <coughs> सकारात्मक प्रभाव तो पिछले साल ही आया था, तो इस बार के लिए नकारात्मक प्रभाव काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो हरित क्रांति का लाभ उपजाऊ क्षेत्र के किसानों को अधिक मिला, वे संपन्न हो गए, लेकिन गैर उपजाऊ क्षेत्र के किसानों की गरीबी में कोई कमी नहीं आई। ये जो है इसका मुख्य आपका नकारात्मक प्रभाव मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 की ओर चलते हैं। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें, क्योंकि कल के परीक्षा के लिए काफ़ी ये महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है दोस्तों।
चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग आंसर को कॉपी में भी नोट डाउन करते चलेंगे। कांग्रेस विरोधवाद का क्या अर्थ है? कांग्रेस विरोधवाद का क्या अर्थ है? तो नेहरू के निधन के बाद अनेक पार्टियों ने रणनीति अपनाई कि किसी कीमत पर कांग्रेस को सत्ता से बाहर किया जाए, इसी को कांग्रेस विरोधवाद कहा गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रवाद की राजनीति का क्या अर्थ है? तो राज्य के किसी भाग की विशिष्ट पहचान हो सकती है जब वहाँ के लोग अपने हितों के लिए संघर्ष करते हैं तो उसे क्षेत्रवाद की राजनीति कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आते हैं, चिपको आंदोलन क्यों चलाया गया? तो चिपको आंदोलन क्यों चलाया गया? तो चिपको आंदोलन उन्नीस सौ तिहत्तर में पेड़ या वनों की कटाई को रोकने के लिए टिहरी गढ़वाल क्षेत्र में सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा चलाया गया आंदोलन था। तो ये आठ प्रश्न है, आठ में से आपको छः बनाने होंगे, जो कि दो दो नंबर के होंगे। अगला प्रश्न है कि जो तीन नंबर से आने वाला है, शीत युद्ध के क्षेत्र का वर्णन कीजिए। शीत युद्ध के क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो आपको पता ही है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका सोवियत संघ के बीच जो शीत युद्ध की स्थिति उत्पन्न हुई, इसका आरंभ जो है यूरोप से हुआ। पूर्वी यूरोप के देश सोवियत संघ के नेतृत्व में चले गए और पश्चिमी यूरोप के देश अमेरिका के साथ सम्मिलित हो गए। और सन उन्नीस सौ उनचास में चीन में साम्यवाद की स्थापना के बाद शीत युद्ध एशिया तक पहुँच गया, फिर इसका अफ्रीका भी केंद्र बन गया। तो शीत युद्ध जो है उन्नीस सौ पैंतालीस से उन्नीस सौ नब्बे के कालखंड की घटना है, जिसमें कि जिसे वाक युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। और इसका मुख्य टकराव अमेरिका और सोवियत संघ के बीच रहा। इसमें बहुत सारे सैन्य संगठनों का भी प्रयोग हुआ। नाटो, वार्सा पैक्ट, सीटो, सीएटो, ये सब चीज़ें भी इसमें हुई। तो चूँकि तीन नंबर का आ रहा है तो इतना आंसर सफिशियंट हो जाएगा इसका। <coughs> ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, हालांकि पहले से भी वीडियो में डाला हुआ है। सोवियत संघ के इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल क्या थी? सोवियत संघ के इतिहास की सबसे बड़ी गैराज सेल क्या थी? दोस्तों अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। एक्चुअली हुआ क्या कि उन्नीस सौ पचासी में जब मिखाइल गोर्बाचेव की सत्ता सरकार आती है, वहाँ के राष्ट्रपति बनते हैं, तो सोवियत संघ की अर्थ आदेशित अर्थव्यवस्था जो है वो चरमरा जाती है। और जब वो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक से सहायता मांगता है तो उसे इस शर्त पर ऐसी मदद की गई कि उदारीकरण की नीति अपनाया जाए, और इसी को आघात द्वारा उपचार कहा गया। साथ ही बड़े बड़े सरकारी उद्यम निजी लोगों को सस्ते दर में बेच दिए गए, इसी को गैराज सेल कहा गया। ठीक है। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म क्या है? तो प्रथम खाड़ी युद्ध, जो जिसे वीडियो गेम वार, कंप्यूटर युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें लगभग चौंतीस देशों ने मिल के छः लाख साठ हज़ार सैनिकों ने इराक पर हमला किया था और इराक को पराजित कर दिया था। ठीक है।
इसे बाद में नई विश्व व्यवस्था के नाम से भी जॉर्ज बुश ने पुकारा था। तो ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा परीक्षा से पहले, ठीक है। राष्ट्र निर्माण के नेहरू मॉडल, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो नेहरू ने राष्ट्र निर्माण के लिए संवैधानिक लोकतंत्र, समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता एवं उदार लोकतंत्र के आदर्शों को अपनाया, ठीक है। केंद्र को शक्तिशाली बनाया, संघात्मक शासन व्यवस्था को अपनाया, सामाजिक और आर्थिक तथा कल्याणकारी राज्य के अवधारणाओं को अपनाया, राष्ट्र के हित की दृष्टि को रखते हुए विदेश नीति में पंचशील एवं गुटनिरपेक्षता के सिद्धांतों को स्थान दिया। तो ये नेहरू मॉडल है। तो इसे एक बार आप लोग जरूर देख लीजिएगा, पॉइंट में बना के लिख लीजिएगा, तो तीन नंबर का है, आसानी से आप इसको आ, कर कंप्लीट कर सकते हैं। अगला है समाजवादी दल पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। तो समाजवादी दल क्या होता है? तो समाजवादी पार्टी का आधार स्वतंत्रता आंदोलन के समय हुआ। राष्ट्रीय आंदोलन के समय उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस के समाजवादी रुझान वाले नेताओं ने कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया और उन्नीस सौ अड़तालीस में इसे अपने संविधान परिवर्तन से दो सदस्यता पर रोक लगा दी। तो कांग्रेस ने समाजवादियों पर अलग हो गए कांग्रेस से मजबूरन और उन्होंने उसे ज्वाइन कर लिया। मौजूदा समय में बहुत सारे समाजवादी दल हैं, समाजवादी पार्टी, राजद, सोशलिस्ट पार्टी आदि जो है उससे प्रभावित है, ठीक है। तो जो समाजवाद की बात करता हूँ, समानता की बात करता हूँ, वैसे दलों ने समाजवादी दल के रूप में काम करना शुरू कर दिया। विकास संबंधित किन्हीं दो विवादों पर टिप्पणी लिखें। तो पहला विवाद इसमें हो सकता है कि गांधी का प्रतिमान जो है वो भौतिक नहीं वरन आध्यात्मिक और सांस्कृतिक स्तर पर विकास हो, ये माना था। कुटीर कुटीर उद्योग धंधों के महत्व को समझा जाए, भारी स्तर पर औद्योगिकरण न हो क्योंकि इससे बेकारी बढ़ेगी, कृषि के विकास को सर्वाधिक महत्व दिया गया जाए, ऐसा गांधी का प्रतिमान था। लेकिन नेहरू जी का प्रतिमान था कि आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विकास को कोई जगह नहीं है, सारा जोर भारी औद्योगिकरण और मिश्रित अर्थव्यवस्था पर था। तो ये दोनों में फर्क है। अगला क्वेश्चन आते हैं, श्वेत क्रांति क्या है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने शुरू की। तो श्वेत क्रांति मतलब दूध दूध उत्पादन के के क्षेत्र में जो तीव्र वृद्धि के लिए प्रयास किया गया, इसको ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है। तो श्वेत क्रांति का ही परिणाम है कि भारत आज विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश बन गया है, तो आपको पता ही होगा। अब श्वेत क्रांति के अंतर्गत सहकारी संगठनों का निर्माण, अच्छी अच्छी नस्ल के पशुओं की व्यवस्था तथा वैज्ञानिक तकनीकों का प्रयोग करके दूध उत्पादन में वृद्धि हासिल की गई। और आपको पता ही है कि इसके जो संस्थापक थे या जिसने शुरू किया था उसका नाम डॉक्टर वर्गीज कुरियन था।
ठीक है, एक प्रश्न है संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य क्या है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य जो है एक्चुअली इसकी स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुई थी और ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय शक्ति बनाए रखने तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग स्थापित करने के लिए एक व्यापक संगठन की आवश्यकता महसूस की गई। उसके बाद इसका स्थापना किया गया और इसका मेन उद्देश्य जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति की स्थापना है। ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा की स्थापना है। दूसरा उद्देश्य है कि मानव के मूल अधिकार जो हैं, पुरुष, स्त्री, छोटे बड़े राष्ट्रों का निर्माण, इन सब चीज़ों को विश्वास स्थापित करना, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक मामले में किसी प्रकार का अंतर्राष्ट्रीय समस्या हो उसको सुलझाना, अंतर्राष्ट्रीय संगठन को ऐसा केंद्र बनाया जाए जो सामान्य उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए राष्ट्रों पर पारस्परिक सहयोग और सामंजस्य स्थापित करे। ठीक है, तो संयुक्त राष्ट्र इन उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल हो जाता है तो संयुक्त राष्ट्र विश्व की सरकार को व्यवहारिक भावनाओं को स्वीकार साकार कर सकता है। तो दोस्तों ये हो गया आपका तीन नंबर वाला प्रश्न सब। अब आते हैं पाँच नंबर का प्रश्न जो चार प्रश्न आने वाला है। तो <coughs> चार प्रश्न को आपको उत्तर देना होगा, पाँच प्रश्न आपको दिए जाएँगे। तो पहला प्रश्न जो है वो आप देख लीजिए कि आज चीनी अर्थव्यवस्था नियंत्रित अर्थव्यवस्था में किस प्रकार अलग है। जो चीन की अर्थव्यवस्था है वो नियंत्रित अर्थव्यवस्था से किस प्रकार अलग है। तो आपको पता ही होगा कि माओ के काल में चीन जो है तेजी से आर्थिक शक्ति के रूप में उभरा, समाजवादी पार्टी का शासन बना रहा, लेकिन आर्थिक क्षेत्र में उदारवादी प्रवृत्तियों का निरंतर प्रभाव बढ़ता गया। इस संबंध में महत्वपूर्ण बिंदुओं का उल्लेख किया जा सकता है। आपको पता है कि उन्नीस सौ अठहत्तर में यहाँ चीन में खुले द्वार की नीति अपनाई गई थी, ये ऑब्जेक्टिव में पूछता भी है। तो हम लोग कुछ पॉइंट में इसको लिख देते हैं। जैसे पहला है कि ऐसे सुधारों ने देश की अर्थव्यवस्था पर से राज्य के प्रभुत्व को बहुत कम कर दिया है, जिससे निजी और अर्ध निजी उद्यमों का आर्थिक शक्ति बहुत बढ़ गया है। इस वर्ग ने समाज में अपनी प्रभावशाली जगह बना ली। सत्ताधारी कम्युनिस्ट पार्टी के नेता इस स्थिति को बनाए रखने को अपना हित समझते हैं। चीन के लाखों शिक्षित प्रशिक्षित लोग विश्व के विकसित देशों में बस गए। वहाँ की सरकारों पर प्रभाव डालकर चीन के साथ आर्थिक संबंधों को दृढ़ बना रहे हैं। यह मस्तिष्क निकासी नहीं है, बल्कि पाश्चात्य व धनी और विकसित देशों के साथ चीन के आर्थिक संबंधों का सुदृढ़ीकरण है। तो ये पॉइंट हो गया। ठीक है, तीसरा पॉइंट में आते हैं कि माओ के समय में लोगों को रोजगार मिला था, वेतन भत्ते पेंशन मिलती थी, राज्य उनकी न्यूनतम आवश्यकताओं को पूर्ति करता था, लेकिन इन सब का स्तर बहुत नीचा था। लोग इन सामाजिक व आर्थिक सुविधाओं को बढ़ा नहीं सकते थे। इसी को चावल से भरे लोहे का प्याला कहा जाता था, मतलब आयरन राइस बॉयल कहा जाता था। अब लोग अधिक परिश्रम करके अधिक धन कमा सकते हैं और बेहतर जीवन स्तर बना सकते हैं। वे अपने पूंजी का निवेश कर सकते हैं, विदेशी उद्यमों का साथ तालमेल स्थापित कर सकते हैं। इसी को चावल का चटका हुआ लौह प्याला कहते हैं। तो ये क्वेश्चन आ जाए कि चावल से भरा हुआ लौह प्याला या चावल का चटका हुआ लौह प्याला, तो दोनों का अंतर आप समझ सकते हैं इससे।
चौथा पॉइंट आ जाए तो समाजवादी देश होने के नाते चीन के उद्यमियों ने अनेक देशों में अपना व्यापार फैलाया तथा विदेशी कंपनियों ने चीन में अपनी पूंजी का निवेश किया है। इसी वजह से चीन ने अमेरिका, जापान, दक्षिण कोरिया, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी जैसे देशों से अधिक आर्थिक संबंध स्थापित किए हैं। उसने नेपाल, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, म्यांमार आदि देशों के बाजार पर भी अपना प्रभुत्व जमा लिया है। उन्नीस सौ सत्तानवे में हांगकांग, उन्नीस सौ निन्यानवे में मकाओ का विलय हो जाने के बाद चीन ने वहाँ की उदारवादी अर्थव्यवस्था को बनाए रखा। इस स्थिति को देखते हुए चीन को एक देश दो अर्थव्यवस्था भी कहा जाता है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक, एक देश दो अर्थव्यवस्था किसे कहा जाता है? तो चीन को। ताइवान अलग राज्य है जो हर तरफ से चीन का भाग है। यहाँ एक निजी अर्थव्यवस्था चल रही है और उसको सुरक्षा दायित्व तो अमेरिका पर है। यदि दोनों चीन का विलय हुआ तो फिर समझ लीजिए कि स्थितियाँ क्या होंगी। अगला क्वेश्चन है, भारत के अपने पड़ोसी के साथ संबंध की विवेचना करें। यानी कि भारत का अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध आपको जानना चाहिए। तो पड़ोसी देशों में भारत पाकिस्तान हो गया, भारत बांग्लादेश हो गया, भारत नेपाल हो गया, भारत भूटान हो गया। तो भारत पाकिस्तान के साथ संबंध हमारा आपको पता ही है कि बहुत जम्मू कश्मीर की मुद्दों को लेकर हमेशा विवाद जुड़ा रहता है। उन्नीस सौ पैंसठ में युद्ध हुआ, उन्नीस सौ इकहत्तर में युद्ध हुआ, उन्नीस सौ निन्यानवे में युद्ध हुआ। ताशकंद समझौता, शिमले समझौता जो है वो उस हुआ। तो दूसरा देश है भारत बांग्लादेश। तो भारत बांग्लादेश तो बांग्लादेश तो पहले पूर्वी पाकिस्तान था, लेकिन भारत के साथ उनके संबंध बहुत अच्छे रहे हैं शुरुआती दौर में। बाद में वो भारतीय विरोधी रुख भी अपनाया था, ठीक है। तो भारत बांग्लादेश को आप लोग देख लेंगे, भारत नेपाल को देख लेंगे और भारत श्रीलंका के संबंध को भी आप लोग देख लेंगे और भारत भूटान का संबंध देखना भी ना भूलेंगे। यानी कि भारत का जो पड़ोसी देश है वो आप देख लेंगे। अगला प्रश्न है कि भारत के विदेश नीति का मुख्य तत्व क्या है, ठीक है। तो प्रत्येक राष्ट्र का अपना नीति होता है, अपना हित होता है, और इसी राष्ट्रीय हित को इसे राष्ट्रीय हित कहते हैं, ठीक है। और जिसकी सुरक्षा और समाधान के लिए विदेश नीति बनाई जाती है, मतलब जो अपने देश की जो सुरक्षा समाधान की नीति हो उसके लिए। तो विदेश नीति में भारत का क्या है, गुटनिरपेक्षता की नीति आपको पता ही है। दूसरा, राष्ट्रीय हितों को प्राथमिकता देना, ये भी आपको पता है, इसके लिए हर हर कदम आगे बढ़ता है। तीसरा है आतंकवाद का विरोध। चौथा है पड़ोसी देशों के से निकट संबंध में प्रयास, ठीक है। <coughs> तो ऐसे बिंदुवार आप लोग लिखना शुरू करेंगे। और अन्य की विशेषताओं की बात की जाए तो संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ भारत का जो रिलेशन है उसको सहयोग बढ़ाना, फिर आप उसको आगे कर लें तो आपको फिर विभिन्न जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उसमें भारत का सपोर्ट होता है। अगला क्वेश्चन होता है, आपको दिख रहा है कि भारत में कांग्रेस के प्रभुत्व के पतन के प्रमुख कारणों का परीक्षण कीजिए। भारत में कांग्रेस के पार्टी के प्रभुत्व के पतन के प्रमुख कारण का वर्णन कीजिए। तो जो प्रभुत्व था उसका पतन का जो मुख्य कारण है उसका कारण कहीं ना कहीं आ, आपको दिखता है कि उन्नीस सौ छियासठ में जनवरी में जब लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हो जाती है तो के कामराज की जो स्थिति है और कांग्रेस की जो पुरानी छवि थी उसका अंत होना, सक्षम और प्रभावी नेतृत्व का अभाव, ठीक है, फिर क्षेत्रीय दलों का जो उदय हुआ, ये ये तीन प्रमुख कारण हैं। क्योंकि मुख्यतः इन चीज़ों के कारण ही कांग्रेस का जो प्रभुत्व है उसका पतन होने लगा। तो ये तीन कारण जो हैं आपके सामने हमेशा दिखेंगे। अच्छा, कश्मीर समस्या क्या है? तो आपको पता ही है जम्मू कश्मीर अभी भी तीन राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र शामिल थे, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक है। कश्मीरी बोली बोलने वाले ज़्यादातर लोग मुस्लिम हैं तथा अल्पसंख्यक वहाँ पे हिंदू हैं। तो कश्मीर का समस्या आज़ादी के समय से ही है। इसको, इसका पूरा पहले वीडियो डाला हुआ, आप उसको देख लीजिएगा। और अगला क्वेश्चन है भूमंडलीकरण क्या है? तो विश्व राजनीति पर इसके प्रभाव का वर्णन करना है। तो भूमंडलीकरण, वैश्वीकरण आप लोग पढ़ चुके हैं, आप पुराने वीडियो में भी डाला हुआ है। और अगर आपको कोई डाउट होगा तो कमेंट कीजिएगा, आपको उसका पुनः वीडियो हम लोग डाल देंगे। विश्व के एक हिस्से से दूसरे हिस्से के हिस्से तक विचारों को पहुंचना जो है ना, ये भूमंडलीकरण है। इसके लिए व्यापार, बेहतर आजीविका की तलाश में एक दूसरे के लोग जुड़ रहे हैं, तो वैश्वीकरण का प्रभाव भी बड़ा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है एक बार आप लोग जरूर देख लीजिएगा, वैश्वीकरण से रिलेटेड कोई प्रश्न जो है वो आता ही है। अब दोस्तों इतना ही क्वेश्चन जो है अगर आप पढ़ के चले जाते हैं तो आपका जो एग्ज़ाम है वो निश्चित तौर पर बेहतर होगा। इस कल के एग्ज़ाम के लिए तीन वीडियो डाले जा चुके हैं और इन्हीं तीन वीडियो में से लगभग सभी संभावित प्रश्न आने की संभावना है। अगर आप परीक्षा देने चाह रहे हैं कल तो इस तीन तीन वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, और आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। Thank you.